अस्सलामुअलैकुम, welcome back to food video. उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए लाई हूँ आसानी से बनने वाली ब्राउन ब्रेड की रेसिपी, वो भी ओवन के बगैर पतीले में। ये ब्रेड बहुत ही हेल्दी और सॉफ्ट बनती है, तो आइए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले डो तैयार कर लेते हैं। इसके लिए हमें चाहिए तीन कप गंदम का आटा। इसमें वन टीस्पून इंस्टेंट ईस्ट यानी खमीर डाल देंगे। इसके बाद हाफ टी स्पून नमक और वन टेबलस्पून चीनी ऐड कर देंगे और वन टेबलस्पून ऑयल डाल के मिक्स कर लें। इस डो को गूंदने के लिए हम एक मिक्सचर तैयार करेंगे। एक कप नीम गरम दूध और दो कप नीम गरम पानी को मिक्स कर लें। इसको थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करते जाएं और डो गूंदते जाएं। इसमें टिप ये है कि पानी और दूध दोनों नीम गरम होने चाहिए। अगर हमने ज़्यादा गरम मिक्सचर इस्तेमाल किया तो ईस्ट ख़राब हो जाएगा और ब्रेड नहीं बनेगी। अब इसमें वन टेबलस्पून ऑयल ऐड कर दें और डो में अच्छे से मिक्स कर लें। हमारे सारे इंग्रेडिएंट्स अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब हम डो को अच्छे से गूंद लेंगे। थोड़ा सा आटा छिड़कें और डो को रख के 10 से 15 मिनट के लिए गूंद लें। डो जितनी ज़्यादा अच्छी गूंदेंगे ब्रेड उतनी ही ज़्यादा अच्छी बनेगी। अब डो को फैला लें। इसको इतना फैलाएं कि जिस पैन में हमने इसको बेक करना है ये उस पैन जितनी हो जाए। इसके लिए हम फ्रूट केक वाला रेक्टेंगल शेप पैन यूज़ कर रहे हैं। अब डो को इस तरह से रोल कर लें और इसके किनारों को अच्छी तरह दबा के बंद कर लेंगे। अब पैन को ऑयल या बटर से ग्रीस कर लेंगे। ब्रेड की डो को पैन में रख दें और एक घंटे के लिए कवर कर दें जब तक ये डबल ना हो जाए। सर्दी के मौसम में हो सकता है कि ये दो घंटे में राइज हो। इसको हम किसी गर्म जगह पे रखेंगे। इसको कपड़े से कवर नहीं करेंगे ताकि राइस होने के बाद ये चिपक ना जाए। और ये हमारी डो साइज में डबल हो गई है। पतीले को 10 मिनट पहले प्री हीट होने के लिए रख देंगे। इसमें कोई सा भी स्टैंड या प्लेट उल्टी करके रख दें। अब ब्रेड को पतीले में रख दें और मीडियम टू लो फ्लेम पे 40 मिनट के लिए बेक कर लें। ब्रेड बेक हो चुकी है। अब इसके ऊपर ऑयल, घी या बटर ब्रश कर दें। ये ब्रेड बहुत ही मिल्की और बहुत ही मज़ेदार बनती है। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
इसको एक घंटे के लिए कवर करके रख दें और फिर काट लें। देखिए कितनी परफेक्ट बेक हो गई है। अब मैं आपको इसका स्लाइस कट करके दिखाती हूँ। देखिए बिल्कुल परफेक्ट बेक हुई है। अब मैं एक ब्रेड का स्लाइस आपको तोड़ के दिखाती हूँ। मज़े की बात यह है कि आप इस ब्रेड को स्टोर भी कर सकते हैं और फ्रीज भी कर सकते हैं और जब दिल चाहे निकालें और यूज़ कर लें। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल आइकन भी दबा दीजिएगा ताकि आपको हमारी हर आने वाली नई वीडियो मिल जाए। अल्लाह पाक आप सबको आबाद रखे, आमीन।